नमस्कार मित्रों, जय माता दी। माता रानी की कृपा से फिर से एक नई वीडियो में आप सभी का स्वागत करते हैं। आज की वीडियो कन्या राशि वाले जातकों के लिए बेहद खास और बेहद इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज का दिन का क्या रहने वाले हैं आपका भाग्यशाली रंग और क्या रहने वाले हैं आपका भाग्यशाली अंक और आज का आपका सितारा क्या कहते हैं और आज का आपका दिनचर्या कैसा रहने वाले हैं, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। इस वीडियो को पूरे अंत तक देखें और इस वीडियो का कोई भी पार्ट पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जय माता दी। और अभी तक हमारे चैनल में आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के दिन प्रॉपर्टी से संबंधित कोई भी कार्य करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। परिवार के साथ किसी धार्मिक स्थल में जाने का प्रोग्राम बनेगा तथा शांति से महसूस होगी। किसी प्रिय मित्र के साथ उपहारों का आदान प्रदान भी रहेगा। किसी प्रकार का तनाव हावी होगा, परंतु इस समय अपनी मन स्थिति मजबूत बनाकर रखें। शीघ्र ही परिस्थितियां सामान्य हो जाएंगे। समस्याओं से घबराने की बजाय उनका समाधान ढूंढने का प्रयास करें। अपने नजदीकी लोगों के साथ संबंधों में और अधिक मधुरता लाएं। आज कोई महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट मिल सकता है जिसकी वजह से व्यस्तता बनी रहेगी। लोन लेने जैसी स्थिति भी बन सकती है। नौकरी पैसा व्यक्तियों को प्रमोशन संबंधी कोई खुशखबरी मिलेगी। घर का वातावरण मधुर तथा अनुशासित रहेगा। सकारात्मक ऊर्जा व्यापक रहेगी। किसी पुराने मित्र से अचानक मुलाकात भी हो सकती है और कार्यभार की अधिकता की वजह से पैरों में दर्द व सूजन की शिकायत हो सकती है। उचित समय ले तथा अपना मेडिकल चेकअप अवश्य करवाएं। और आज का आपका भाग्यशाली रंग रहने वाले हैं हरा और आज का आपका भाग्यशाली अंक है पाँच। परिवार के साथ संबंध अच्छे बनने की वजह से आपको मानसिक समाधान प्राप्त होगा। जिन संबंधों को आप गहरा बनाना चाहते हैं उनके प्रति दिखाई हुई निष्ठा आपके लिए उपयुक्त होगी। भाई बहन की में प्यार बढ़ेगा। पैसे से संबंधित फायदा आज नजर आ सकता है। विवाह से संबंधित आपके द्वारा लिए गए निर्णय को परिवार को पूरा सहयोग प्राप्त होगा। एलर्जी जैसी तकलीफ होने की संभावना, खान पान पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी। और आज आपको कुछ समय से चल रही भागदौड़ में राहत पाने के लिए प्रकृति से निकट कुछ समय व्यतीत करें। शांतिपूर्ण वातावरण में रहने से आपको नई ऊर्जा व स्फूर्ति की अनुभूति होगी। कलात्मक तथा रचनात्मक कार्य संबंधी अपनी रुचियों को जागृत करने का उचित समय है। उस समय बच्चों के साथ भी व्यतीत करना जरूरी है। उनकी गतिविधियों तथा संगीत पर नजर आएंगे। अपनी किसी परेशानी में नजदीकी मित्र के साथ विचार विमर्श करने से आपको अवश्य ही उचित हल मिलेगा। इस समय व्यवसाय के प्रति अधिक ध्यान केंद्रित करने की जरूरत है, क्योंकि परिस्थितियां अनुकूल है। आपको अधिक से अधिक ऑर्डर मिलेगी। सरकारी नौकरी में कोई विशेष कार्यभार भी आपको मिल सकता है। घर में उचित व्यवस्था तथा सामंजस्य बनाकर रहेगा तथा आपसी संबंध में मधुर रहेंगे। थकान की वजह से माइग्रेन तथा सर्वाइकल का दर्द उठ सकता है। एक्सरसाइज तथा मेडिसिन का विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होगी। करीबी व्यक्ति द्वारा आपको मानसिक तनाव का सामना करना पड़ सकता है। परिवार के व्यक्तियों की समस्याओं को सुलझाने के आपके प्रयत्न असफल रहने की वजह से आपकी खुद के प्रति नाराजगी बढ़ सकती है। फिलहाल आपको व्यक्तिगत जीवन पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी। काम से संबंधित कॉन्ट्रैक्ट करते समय दस्तावेज पूरी तरह से पढ़ लें। तीसरे व्यक्ति के हस्तक्षेप की वजह से संबंधों में तनाव नजर आ सकता है। घर में बढ़ रही नकारात्मक ऊर्जा परिवार के बच्चों की सेहत पर असर दिख सकता है। और आज पीड़ित पक्ष के साथ संबंधों को लेकर विशेष ध्यान दीजिए। प्रभुत्व बढ़ सकता है। किन्नरों को आर्थिक भेंट करें। किसी निकट परिजन को लेकर चिंता संभव है। मानसिक उलझन रह सकती है। माता का आशीर्वाद लें। यात्रा विशेष लाभकारी सिद्ध हो सकती है। भाग्य बहुत कुछ लाया है, स्वीकार कर लीजिए। भैरव बाबा को सिंदूर चढ़ाएं। जो हाथ में है उसे संभालें रखने पर ही आपका ध्यान केंद्रित रखें। कार्य क्षेत्र में उन्नति का अवसर मिल सकता है। भिक्षा दें। कार्य व्यापार में फेरबदल की भूमिका बन सकती है। पद कद बढ़ सकता है। तुलसी जी के पौधे में जल चढ़ाएं। नया निवेश कर सकते हैं। किसी निकट परिचित के माध्यम से अच्छा अवसर मिल सकता है। गौशाला में चारा, हरा चारा डलवाएं। आगे को लेकर योजना का ठोस कार्य अभी कर सकते हैं। महिला बॉस है तो अधिक अनुकूलता रह सकती है। हनुमान जी को मुंज के जनेऊ चढ़ाएं। अपने सेटअप्स में परिवर्तन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। यात्रा लाभकारी रह सकती है। गणेश भगवान को सूखा सिंदूर चढ़ाएं। निकट के लोगों के सहयोग से कोई रुका हुआ काम आगे बढ़ सकता है। प्रॉपर्टी के कारोबारियों को खास फायदा भी हो सकता है। जल में रक्त चंदन डालकर सूर्य देव को अर्घ्य करें। आज इस समय ग्रह स्थितियां आपको सचेत कर रही है। वित्तीय योजना संबंधी कार्यों पर अपना ध्यान विशेष रूप से केंद्रित रखें।
बेकार के कार्यों में समय नष्ट ना करें। घर में किसी अविवाहित व्यक्ति के विवाह संबंधी बात चल सकती है। दूसरों पर अधिक विश्वास करना तथा उनकी बातों में आ जाना आपके लिए नुकसानदायक रहेगा। युवा वर्ग व्यर्थ की मौज मस्ती के कारण अपने करियर संबंधी कोई नुकसान कर सकते हैं। इस समय किसी पड़ोसी के साथ कहा सुनी होने जैसी स्थिति भी बन रही है। अभी वर्तमान परिस्थितियों की वजह से व्यापार में कुछ नया काम व योजना कामयाब नहीं होगी। मेहनत ज़्यादा और परिणाम कम जैसी स्थिति रहेगी, परंतु यह समय धैर्य रखकर व्यतीत करने का ही शीघ्र है। परिस्थितियां अनुकूल हो जाएगी। पति पत्नी के बीच में पारिवारिक समस्या को लेकर कुछ नोकझोंक रहेगी। युवाओं की मित्रता प्रेम संबंधों में परिणित हो सकती है। अत्यधिक सर्दी का दुष्प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा। खांसी, जुकाम जैसी परेशानियां भी रहेंगे। और आज पैसों के संबंधित समस्या कम होने की लगेगी, फिर भी आपकी लापरवाही की वजह से नुकसान होने की आशंका नजर आ रही है। घर या प्रॉपर्टी से संबंधित व्यवहार करने से आज परहेज रखें। आपके बर्ताव के कारण मित्र परिवार की आपकी तरफ नाराजगी बढ़ सकती है। काम से संबंधित दिए गए वचन को पूरा न कर पाने की वजह से क्वालिटी का आपकी पर नाराजगी बनी रहेगी। काम और रिलेशनशिप में संतुलन बनाए रखना आपके लिए अति आवश्यकता होगी। कंधों से संबंधित तकलीफ बढ़ सकती है। और आज इस समय अपने आसपास की परिस्थितियां में कुछ बदलाव महसूस करेंगे और इन बदलाव को अपने वास्तविक और सकारात्मक प्रभाव भी पड़ेगा। सिर्फ आपको अपनी ऊर्जा एकत्रित करके दोबारा से नई नीतियां बनाने की जरूरत है। किसी भी वरिष्ठ तथा सम्मानित व्यक्ति के साथ वाद विवाद या मतभेद का उत्पन्न होने दे। ध्यान रखें कि मेहनत करने की पर ही भाग्य आपका सहयोग करेगा। किसी भी प्रकार की बहस या गपशप करने में ऊर्जा व्यर्थ न करके अपने महत्वपूर्ण कार्यों की तरफ ध्यान केंद्रित रखें। आज व्यवसाय में कुछ सकारात्मक तथा फायदेमंद गतिविधियां रहेगी। बीमा, इनकम टैक्स जैसे क्षेत्रों में कोई बेहतरीन उपलब्धियां मिलेगी। नौकरी पैसा पर लोगों के ऊपर कार्यभार की अधिकता रहेगी, परंतु साथ ही कोई महत्वपूर्ण अथॉरिटी भी मिल सकती है। घर परिवार में वाद विवाद जैसी स्थिति न उत्पन्न होने दे। पति पत्नी आपसी सहयोग द्वारा वातावरण को शांतिपूर्ण बनाकर रखें। स्वास्थ्य उत्तम बना रहेगा। फिर भी अपने खान पान व दिनचर्या को व्यतीत बनाकर रखना अति आवश्यक होगी। और आज किसी व्यक्ति के साथ हो रहे वाद विवाद को।